तो इसके बारे में हम आज देखेंगे कि जर्मन सिल्वर क्या है और चैनल को सब्सक्राइब और बाकी सब जो है करते रही आप लोग तो जर्मन सिल्वर एक्चली है क्या सिल्वर भी है की नहीं है ठीक है इसके बारे में हम डिस्कॉस करेंगे अज सबसे पहले देखते हैं कि जर्मन सिल्वर किसने ढूंडा कहां खोज हुई इसकी ठीक है तो जर्मन सिल्वर वाज नेम्द आफ्टर मैलियोट एन कारिगर हूँ डिस्कवर्ड इट इन फ्रांस इन डिस्कवर्ड किया कह जाता है एक हिंट मेर्किन जर्मन सिल्वर है इसको डिफ्यन किया गया आटिं थर्टी में ठीक है एकशल्य है कैसे बनता है तो देखते हैं डैंस एन डरीजन वाई इट जर्मन एलान तधrän एले ठीक है पहले बात हम जान लाते हैं है चेंडर नám तो लेकिन वास्तों में यह silver है ही नहीं तो फिर हम silver इसको क्यों बोलते हैं question होगा नहीं तो दुने डामेन रिजन वाइट इस वाइट इस वाइट कॉलर ठीक है इसके जो शिल्वर चांदी कलर होने के कारण ठीक है इसे जर्मन सिल्वर के नाम से आना जाता है अब यह एक्शली होता है कि तीन एलिमेंट्स का मिक्शर है ठीक है जर्मन सिल्वर इसको बनाए जाता है और एक बात और कि यह जुल्री के लिए सुटेबल नहीं है यह इनसे जुल्री आप नहीं बना सकते ठीक है तो यह कौन-कौन से वाइट अलुए अफ निकल वाइल अलुए मतलब सब समझते ही होंगे निकल जिंक और कॉपर इन तीनों को मिक्स करके एक पॉफिक्ट पॉपॉसन में ठीक है पॉ इंग्लिस में कॉपर बोला जाता है जस्ता इंग्लिस में जिंक निकल तो निकल तो बलाएं जाता है अब अब देख रोगे उपर 50% यहां पर दिया हुए एक दिया 50% 35% 15% इसका मतलब क्या वही 50% और 35% का मतलब यह है कि यदि आप 15% तामबा 35% जस्ता और 15% निकल मिक्स कर रहे हो तो जर्मन सिल्वर का फर्मेशन हो जायागा ठीक है लेकिन नीचे नीचे में आप देखोगे एंड करके को और चीज़ दिया हुए ठीक है वहां पर भी वही है सिर्फ कॉपा जिंक एंड निकल सिक्षी 2020 अब क्या है कि यह अलग अलग पर पसंद में है यह जो आ मैंने सोचल मेडिया से देखा स्वेशन गूगल क्या सकतो आप तो आप सिस्टी 2020 का बता रहा था पॉपासं ठीक है तो आप दोनों मैनेज करोगे कोई दिकर नहीं क्योंकि तो मिक्षार है आप काम अधिक सब चलता है उसमें ठीक है अब जर्मन सिल्वर को आप यूज कहा आप यूज करते नहीं गुदिक इसाट र१ीन सरह कोष देखा विचा अपनाेशन गूज को आप यूज कूर्ण रिघ्ञ तो आप अप से यूज करते है उन्हें जल्वर कॉटेर वाइर उन्में क की याता दूसरफ यहा है की जो क्वेड बेए अपछल होते हैं अब जो क्या होता है कि उनके को हीट करने के लिए भी जर्मन सिल्वर का यूज किया जाता है ठीक है यह था जर्मन सिल्वर अब असींपल डिफिनिशन यही होगा कि मिक्चर ऑफ यह वाइट एलुए अफ निखेल जिंग एंड कॉपर इच काल्ड जर्मन सिल्वर आप इस बोल सकते ह यह क मिलाकर एक मिक्सिर त्यार कियाता है जैसा क्या catching क्या पर अबार सकते हैं कि एक मिलत hints यह को बनाओगे तो यह मिक्सिर और यह का Easter क्यों है एक निचीत होगा जैसे 50 35 15 है फिर 60 20 20 ऐसे करकर के अब लगा रहे हो तो जर्मन सिल्वर के फर्मेशन होगा और एक चीज़ और मैं बता दे रहा हूं फिर से आपको दुबारा कि जर्मन सिल्वर में किसी तरह का चांदी का सिल्वर मतलब वही होंदा है न चांदी उसका किसी भी तरह का कोई संबंध नहीं है इसके कलर के कारण इसे जर्मन सिल्वर नाम दिया गया है ठीक है ओकी थैंक यू और बाकि तो पता ही आपको क्या करना है ठोको लाइक सब्सक्राइब एन लाइक कॉमेंट्स बाए बाए